नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। मणिपुर में महिलाओं को निवस घुमाए जाने के केस में सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस की जांच को सुस्त बताया। कोर्ट ने कहा कि राज्य में कानून-व्यवस्था बिल्कुल ध्वस्त हो चुकी है। लाइव लॉ के मुताबिक कोर्ट ने हैरानी जताई कि राज्य की जाति हिंसा में लगभग तीन महीने तक एफआईआर ही दर्ज नहीं की गई। बाद में जब 6000 से ज़्यादा एफआईआर हुई तो इनमें चंद गिरफ्तारियां की गई। सुप्रीम कोर्ट ने मणिपुर डीजीपी को कोर्ट में हाजिर होकर इन सभी सवालों का जवाब देने का निर्देश दिया है। एफआईआर में देरी पर केंद्र ने कोर्ट से कहा कि मणिपुर में हालात बेहद खराब हैं। Chief justice Chandrachud, justice JB Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच मामले की सुनवाई कर रही है। पिटीशन में पीड़ित महिलाओं की पहचान जाहिर नहीं की गई है। उन्हें एक्स और वाई के नाम से संबोधित किया गया है। पुलिस की रिपोर्ट में पीड़ित महिलाओं के नाम कोर्ट में शेयर करने से मना किया गया है, क्योंकि महिलाओं से रेप और हत्या के मामले में याचिकाकर्ता की ओर से सीनियर एडवोकेट वृंदा ग्रोवर ने कहा कि यह रिपोर्ट कानून के खिलाफ है, इसमें पीड़ित महिलाओं के नाम हैं। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को तुरंत निर्देश दिया कि इस रिपोर्ट को किसी से शेयर मत करना, मीडिया को मत देना, नहीं तो पीड़ितों के नाम सामने आ जाएंगे। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।